Good morning children, how are you today? So today is Monday and the date is 26th of April 2021. Monday को हिंदी में बोलते हैं सोमवार। सो, आज हम हिंदी में कर रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर टू। आज हम नोटबुक पे अभ्यास करेंगे लिखने का अ से लेके बड़ी ई तक। हमने ये अपनी बुक में कंप्लीट किया है। सो आज हम एक बार इसको नोटबुक में लिखने का अभ्यास करेंगे, मीन्स प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, आप सबको अच्छे से आता है। सो आज आप नोटबुक पे भी अच्छा अच्छे से सुंदर सुंदर से लिखेंगे। ठीक है, सो आप पहले रीड करते हैं, हम लोग पहले पढ़ेंगे कौन कौन से स्वर मैम ने लिखे हैं। ये कौन सा स्वर है? अ, आ, ई, ई, अ, आ, इ, ई। सो चित्र आपको पता है, अ से कौन कौन से चित्र थे? अ से अमरूद, अ से अनार, आ से आइसक्रीम, आ से आम, इ से इमली, इ से इंजन। बड़ी ई से कौन से चित्र थे? ई से ईख, ई से ईंट। तो अभी हम लिखने का अभ्यास करेंगे जल्दी जल्दी, आपको अच्छे से आता है। तो आप देखो हमारी हिंदी की नोटबुक में फाइव लाइंस हैं, one two three four and five. So जो भी हम लोग स्वर और व्यंजन लिखते हैं वो सेंटर की जो थ्री ब्लू लाइंस होती हैं उन पे लिखते हैं। ठीक है, सो आप देखो मैम ने वन डॉट दिए हैं, सो नोटबुक में हम वन डॉट के ऊपर प्रैक्टिस करेंगे। सो पहले हम अ बनाने के लिए बनाएंगे स्टैंडिंग लाइन, फिर हम लोग टू कर्व्स बना के अ की फॉर्मेशन को कंप्लीट करेंगे। स्लीपिंग लाइन के साथ हम स्टैंडिंग लाइन को ज्वाइन करेंगे, ये बनेगी हमारी अ की फॉर्मेशन और ऊपर लाइन ड्रॉ करेंगे। एंड डियर चिल्ड्रन, आपको पता है इस तरफ लाइन ड्रॉ नहीं करनी है, सिर्फ स्टैंडिंग लाइन के ऊपर करनी है। अब देखो आ से आम कैसे बनाना है। जैसे आपने अ से अनार बनाया वैसे ही आप फिर से अ से अनार बनाएंगे और आम बनाने के लिए एक स्टैंडिंग लाइन और बनाएंगे और दोनों स्टैंडिंग लाइंस पे लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हमारी बनेगी आ की फॉर्मेशन।
अब देखो चिल्ड्रन, अब बच्चों हमने छोटी ई बनानी है। बहुत इजी है, आपने बनाए हैं बुक पे। Small standing line and S की formation बना के छोटी सी टेल बनानी है। ये हमारी बनेगी छोटी ई। और बड़ी ई बनाने के लिए पहले छोटी ई की formation बनाएंगे और ऊपर हम सी वाला कर्व बनाएंगे। सो ये हमारी बनेगा, बनेगी बड़ी ई की formation. तो ऐसे आप अपना पूरा पेज कंप्लीट करेंगे, सुंदर सुंदर नीट एंड क्लीन लिखेंगे और अपनी वर्कशीट मैम को वापस सेंड करेंगे। Thank you warriors, have a nice day, bye bye.